हेलो एवरीवन, आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ Prashanth Varma superhero universe की पहली मूवी जिसका नाम है Hanuman का। अब जिन लोग को नहीं पता है उन्हें मैं बता देता हूँ कि Prashanth Varma अपना एक superhero universe बना रहे हैं जिसमें हमें ढेर सारे इंडियन सुपर हीरोज देखने को मिलेंगे। तो इस यूनिवर्स की पहली मूवी है Hanuman और इसका sequel भी अनाउंस हो गया है जो कि हमें 2025 में देखने को मिलेगा। फिल्म का नाम होगा Jai Hanuman. तो अब बात कर लेते हैं कि Hanuman मूवी कैसी है। तो इंडिया में आज तक जितनी भी superhero movies बनी है उन सब में ये सबसे अच्छी है। इनफैक्ट पिछले दो तीन सालों में डीसी और मार्वल की तरफ से जो भी superhero movies आई है ना, अगर उनमें से आप दो मूवीज को हटा दो, एक है मैट रीव्स की the Batman और दूसरी है टॉड फिलिप्स की जोकर, अगर इन दो को आप साइड में रख दो तो इनके अलावा जितना भी कंटेंट डीसी और मार्वल की तरफ से आया है उन सब में सबसे अच्छी मूवी निकल के आती है Hanuman. तो Hanuman बहुत ही बढ़िया superhero मूवी है और इसको आप पूरी तरह से एंजॉय करोगे शुरुआत से लेके आखिरी तक, जैसे कि मैंने किया। पता है इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि हम हमेशा कहते हैं ना कि हमारे कल्चर में, हमारी माइथोलॉजी में, हमारी स्टोरीज में इतनी सारी कहानियां छुपी भरी है कि अगर हम उन पे मूवीज बनाएंगे ना तो एक से एक मूवीज बन सकती है। और वही चीज़ हमने इस मूवी में देखी भी। Hanuman इतनी बढ़िया तरीके से बनाई गई है और इसमें इतने सारे कल्चरल रेफरेंसेज है ना, जब जब वो रेफरेंसेज आपको दिखेंगे ना तब तक आपको गूज बम्स आ जाएंगे। ये हंड्रेड परसेंट है। और हनुमान जी से रिलेटेड जितना भी इसमें दिखाया है ना वो बहुत ही अच्छे से दिखाया है, बहुत ही प्योरिटी से दिखाया है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और यही नहीं, फिल्म के क्लाइमेक्स में जब हनुमान जी के साक्षात दर्शन होंगे तब तो आपके मुंह से सिर्फ एक ही बात निकलेगी, Jai Hanuman, जय बजरंगबली। बहुत ही बढ़िया सीन है वो। ये जो फिल्म है ये बेसिकली जो है हनुमंत की ओरिजिन स्टोरी भी है कि उसको हनुमान जी की पावर कैसे मिलेगी, ये भी हमें देखने को मिलता है। और साथ साथ ये एक युद्ध का आरंभ है जो हमें अगले पार्ट में देखने को मिलेगा युद्ध, और वो युद्ध होगा असुर और इनके बीच। तो इसमें जो असुरों की भी एक झलक देखने को मिली है क्लाइमैक्स में, वो बहुत बढ़िया लग रही है। मैं तो इस मूवी के लिए ना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और ये वाली मूवी तो अच्छी है ही है, इसका आने वाले के लिए जो सुर्रा छोड़ा है ना वो भी बहुत बढ़िया है। और जो मैं बात कर रहा था ना कल्चरल रेफरेंसेस की, तो जैसे हनुमान जी को जो है सिंदूर क्यों चढ़ता है वो वाला सीन को किस तरीके से यूज़ किया है, हनुमान जी ने कैसे संजीवनी बूटी के लिए पूरा पहाड़ उठा दिया था, उस वाले सीन का रेफरेंस यहाँ पे कैसे दिया है। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें है ना ये बहुत बढ़िया लगती है। और जितने ज़्यादा आप अपने कल्चर से जुड़े हुए होंगे ना उतने ज़्यादा रेफरेंसेज आपको समझ में आएंगे और उतना ही मज़ा आएगा इस मूवी को देखने में। अक्सर ऐसा होता है ना कि आप डीसी और मार्वल की मूवी देखते हो और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो हमारे कल्चर से रिलेटेड नहीं होती है, वो उसको हम इतना पकड़ नहीं पाते जितना वहाँ के लोग पकड़ सकते हैं, जितना वहाँ के लोग समझ सकते हैं। तो वही चीज़ ना आपको यहाँ पे फील होगी, वो जो रेफरेंसेस पकड़ोगे ना आप, उसमें आपको बहुत मज़ा आने वाला है। और पता है जिस तरीके से ये मूवी शुरू होती है ना, जो इसका ओपनिंग सीक्वेंस है, वो जो विलन का जो आर्क शुरू होता है ना, वो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। एक बच्चा है जो बचपन से सुपर हीरोज का फैन है, जो बहुत सारी कॉमिक्स पढ़ता है, superhero movies देखता है, स्पाइडरमैन देखता है, बैटमैन देखता है, सुपरमैन देखता है, वो बहुत इंटरेस्टेड है उसमें। तो वो बार बार ये कोशिश करता रहता है कि कोई मकड़ी पकड़ लूँ, मकड़ी को अपने हाथ पे चढ़ा दूँ कि वो काट लेगी तो मैं भी स्पाइडरमैन बन जाऊंगा। अब मुझे नहीं पता कि हम में से कितने लोगों ने ये चीज़ खुद ट्राई करी है, बट एक ना एक बार दिमाग में ज़रूर आई थी बचपन में कि यार मकड़ी को बैठा ही लेते हैं, पर हिम्मत नहीं थी, इसलिए आज कोई सुपर हीरो नहीं है, सब हम नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं। बट स्टिल यार that was a very fun idea. अब ये होता है कि सुपर हीरो जो भी होते हैं ना, वो सब के सब अनाथ होते हैं, तो हमारे विलन को भी यही लगता है, तो वो अपने माँ बाप को जिंदा जला देता है अनाथ बनने के लिए। तो वहाँ से जो है उसका विलन वाला आर्क शुरू होता है। अब ये कह सकते हो कि आधी मूवी तक ना उसको यही फील होता रहता है कि वो तो हीरो है, पर है तो वो एक्चुअल में विलन। तो उसका जो गोल है ना वो ये है कि उसके खुद के अंदर पावर नहीं है, उसकी जो एक पावर है वो ये है कि he is rich. तो वो रिच है तो काफ़ी सारे इक्विपमेंट बना सकता है। उसका एक दोस्त है साइंटिस्ट जो उसके लिए काम करता है, जो उसके लिए सूट्स वगैरह बनाता है। तो वो सारी चीज़ें तो है, पर उसको खुद के अंदर पावर चाहिए, किसी सूट की पावर नहीं चाहिए, उसे सुपरमैन की तरह पावरफुल बनना है। तो उसकी नज़र पड़ती है हनुमंत पे, और हनुमंत के पास होती है हनुमान की पावर। तो उसको ये जानना है कि उसके पास ये पावर्स कहाँ से आई, कैसे आई। तो यही सारी चीज़ है। अब जो हनुमंत है उसके पास है एक मणि। अब वो मणि कैसे मिली उसको और उस मणि का क्या रोल है इस पूरी मूवी में, ये तो आप मूवी देख के जानना। पर सच बता रहा हूँ, वो मणि का जब जब यूज़ होगा ना आपको बहुत मज़ा आएगा। और फिल्म के एंड में भी जब वो मणि का, मैं नहीं बताने वाला क्या होता है मणि का, वो खुद देखना जाके भाई, बहुत बढ़िया मूवी है, बहुत मज़ा आएगा। तो ये है कि विलन का जो आर्क है ना वो स्टार्टिंग में मुझे अच्छा लगा, बट ये है कि जब सेकंड हाफ आता है ना तो वहाँ पे मुझे थोड़ा सा वीक फील हुआ। विलन का जो आर्क है उसको और बेटर कर सकते थे, और विलन का जो रोल किया है ना जिस एक्टर ने, उसकी परफॉर्मेंस मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी, उतनी दमदार नहीं लगी। पर क्योंकि ये एक सुपर हीरो की ओरिजिन स्टोरी है तो इसमें सब कुछ तो नहीं डाल सकते थे, सब कुछ बेटर नहीं हो सकता था। तो ज़्यादा जो फोकस है वो हनुमंत पे किया है, उसको सुपर पावर कैसे मिली, वो उसका यूज़ कैसे करता है, कैसे सीखता है चीज़ों को। और इस मूवी में जो है हमें यूँ कह सकते हो ऐसा दिखाया है ना कि हनुमान जी हैं अभी भी, और जो विभीषण है वो भी आज तक जिंदा, और विभीषण को तो दिखा भी दिया है, ठीक है। और हनुमान जी ने श्री राम को एक वादा किया था जिसको निभाने का वक्त आ गया है। तो वादा क्या है, वो वादा तो हमें अगले पार्ट में पता लगेगा। बट ये है कि हाँ, अभी जितना दिखाया है वो सब बहुत अच्छा है। मूवी में कॉमेडी बहुत अच्छी है। हनुमंत का जो दोस्त है ना वो बहुत बढ़िया कॉमेडी कर रहा था, उसके साथ जो सीन्स है वो बहुत अच्छे हैं। और इसमें ना ऐसा है कि साउथ के भी बहुत सारे रेफरेंसेस है, क्योंकि वहीं की मूवी है तो वहीं के एक्टर्स के रेफरेंसेस तो होंगे, वो देखने को मिलते ही हैं। और एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि इनके अंदर ना बहुत सेल्फ अवेयरनेस है। जैसे एक डायलॉग, एक सीन में ना हनुमंत अपनी सुपर पावर अपने दोस्त को दिखा रहा होता है, तो वो बोलता है कि भाई ये कोई सुपर पावर थोड़ी है, ये तो हमारे यहाँ के हीरो ही कर लेते हैं, हमारे यहाँ के हीरो ही सुपर हीरो जैसा एक्शन करते हैं तो बेचारा सुपर हीरो क्या करेगा। तो वो बातचीत चल रही होती है ना कि रजनी तो अपने एक उंगली से ट्रेन रोक देता है, तू रोक के दिखा सकता है। तो वो सब बहुत बढ़िया था, वो बहुत फनी था, और उसके दोस्त का रोल जिसने किया है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और इसके अलावा जो हनुमंत और जो उसकी बहन है ना, उन दोनों के बीच में जो केमिस्ट्री है वो मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत इमोशनल भी है। एक टाइम पे आके ना वो आपको रुला देगी।
बहुत बढ़िया है। जैसे स्पाइडरमैन के लिए अंकल बेन थे, ठीक वैसे ही उसके लिए हनुमंत के लिए उसकी बहन होने वाली है। और हाँ, एक चीज़ है, क्योंकि ये हनुमंत है और हनुमान जी की पावर जैसे मिल रही है, तो एक चीज़ मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी कि इसको ना मतलब थोड़ा लव एंगल नहीं देना चाहिए था। बढ़िया था कि तब तक तो उसको पावर्स मिली नहीं थी, पर पावर्स मिल भी गई तो उसका प्यार तो है ही। तो I think इसको ना थोड़ा बाल ब्रह्मचारी टाइप रखते तो ज़्यादा बेटर रहता। बट स्टिल अभी तो यार शुरू हुआ है, पर मैं कोई कंप्लेन नहीं कर रहा हूँ, it's my just little bit opinion, that's it. उसके अलावा कुछ नहीं, कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, बस मैं चाह रहा था कि इसको थोड़ा बाल ब्रह्मचारी रखते थे तो ज़्यादा बेटर रहता। इसके अलावा जो सीजीआई है, जो वीएफएक्स है, वो बहुत अच्छा है। और जितने भी सीजीआई वाले सीन है ना, सब में लिखा हुआ आता है नीचे सीजीआई, तो वो दिखाता है कि जो Prashanth Varma है वो कोई रिस्क लेना चाहते ही नहीं कि भाई कोई बोले कि आपने अपनी मूवी में जानवर के साथ ये होते हुए दिखा दिया, वो होते हुए दिखा दिया, तो ऐसा कुछ नहीं है, एकदम सीजीआई लिखा हुआ आता है और सीजीआई काफ़ी अच्छा है। और सीजीआई से याद है, इसमें एक सीजीआई बंदर है और ना बंदर इंसानों के मतलब वो मन में बात करता है ना तो इंसानों की तरह करता है और हमें सुनाई देती है, तो उसका जो कमेंट्री है ना वो बहुत बढ़िया लगा मुझे, वो बहुत फनी लगा। अच्छा, हिंदी डब वगैरह सब अच्छा है, कोई इशू नहीं है किसी भी चीज़ में। सो ये है कि ओवरऑल ना ये मूवी आपको बहुत मज़ा देगी, आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करोगे। बस मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि यार अपने इधर तो लोग जा ही नहीं रहे देखने। आज जब मैं मूवी देखने बैठा था तो सात आठ लोग ही थे, कोई पहुंचा ही नहीं था। और मैं तो चलो सुबह का शो गया था दस बजे वाला, भाई ठंडी इतनी है कि भाई सिकुड़ जाते हैं ठंड में, लोग जा नहीं रहे, समझ में आता है। बट दिन के वक्त भी ऐसा कोई ज़्यादा टिकट बुक हो नहीं रहे इस मूवी के। I don't know why यार, जाना चाहिए, पता है अपनी पूरी फैमिली को लेके जाओ, बहुत इंजॉय करोगे, बहुत बढ़िया मूवी है। और जब आप बाहर निकलोगे ना थिएटर से, आपके मतलब चेहरे पे स्माइल रहेगा और आपकी जुबां पे सिर्फ एक ही चीज़ रहेगी, Jai Hanuman, Jai Hanuman. भाई बहुत ही अच्छी एंडिंग है इस मूवी की, मुझे बहुत मज़ा आया। मैं इसको यार टेन आउट ऑफ टेन दूंगा, भले ही यार इसका विलन का आर्क और बेटर हो सकता था, बट स्टिल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, बहुत इंजॉयबल था। और ये मूवी केवल I think इसका जो है आप मार्केटिंग कॉस्ट वगैरह भी निकाल दोगे ना तो सब चीज़ जोड़ जाड़ के भी साठ करोड़ में बनी है ये मूवी, सब कुछ जोड़ जाड़ के, ठीक है, तो बहुत कम की मूवी है। I think पहले कहीं पे दिखाया था कि बारह करोड़ की बनी है, फिर बीस से पच्चीस दिखाया था, एक जगह तीस करोड़ के अराउंड दिखाया था। बट uh, जितना मेरे को नॉलेज है उस हिसाब से इस मूवी का जो टोटल मार्केटिंग कॉस्ट के साथ जो आया है ना, प्रमोशन वगैरह सब ऐड कर दो तो वो साठ करोड़ की है। तो साठ करोड़ बहुत कम होते हैं यार, पाँच सौ करोड़ में इन लोगों ने आदि पुरुष दी थी, तो सोचो साठ करोड़ में कितना बढ़िया माल बना के दिया है। तो बहुत मज़ा आया मूवी देखना, ज़रूर जाके देखना। Thank you so much for watching, have a nice day, bye.